हेलो इबरीवन नमस्कार सभी को चलिए दोस्तों आज की सेसन में काफी इंपोर्टेंट साइन्स से रिलेटेड नावी की बहुत ही की से समधित हम लोगी इंपोर्टन फैक्ट देखेंगे जो बेसिकली यहां सिंख जाम में पूछ ली जाते हैं और आई होप सेसन अच्छा आज़ेगा तो देखें अगर हम फस्ट अफॉल बाट करेंगे एबाउट इलक्ट्रों तो आप सभी जानते हैं कि इलक्ट्रों की खोज सबसे पहले अंग्रेजी विग्यानी को कोन की है जे जे थॉमसम ने किये हैं और यह कब किये हैं तो 1897 में है न तो इलक्ट्रों की को बाहर चारों और शक्कर लगाते हैं इन पर अगर हम बात करेंगे इन पर 1.6 गुनेटी इन टुप मैनश नाइनन कुलाम रिनावेसित आविस होता है इसका जो द्रमान होता है वह होता है वह नाइन पॉइंट वन पुनेट इन टूपावर माइनस 31 किलोग्राम होता है और यह एक stable मुलकन है है ना अस्थाई मुलकन है तो आई होप सेसन अच्छा लग रहा होगा तो लाइक किजेगा इसके बाद proton के बाद करेंगे तो proton की खोज परसीद विज्ञानिक सैंटिस्ट गॉल्ड एस्टीन ने की है गॉल्ड एस्टीन साहब ने और यह नाइट्रोजन नाविको पर अलफा करनों का परहार करने की प्रोटीन का दर्मान 1.67239 गुने 10.27 किलोग्राम होता है और आवेस 1.6 गुने 10.27 किलोग्राम होता है नाइटिन कुलोम धनावेसित होता है यह एक अधिस सुक्ष्मकन है और इसका जो उप्योग है इसका जो यूज है वो क्रितिम तंत्रावंतरन है ना यानि आर्टेफिसियल टांस्मुलेशन में उप्योग किया जाता है प्रोटोन का तो कभी-कभी प्रस ने पूछ लिए जाते हैं कि आर्टिफिसियल टांस्मुटेशन में किस चीच का प्रयूग करते हैं इलक्टोन प्रोटोन नीटोन तो इसका बिल्कुल राइट एंसर क्या हो जाएगा प्रोटोन है और इसका खोश को और देशनी किया है 1896 में और इलक्टोन के 1897 में जिए जो थॉमसम इसका नीटोन के बैसे के लिए आप सभी जानते हैं कि इसका जेम्स चॉडविक ने इसका खोच किये हैं कब किये हैं तो 1932 में बिरेलियम पर जो अल्फा कनुव का परहार करके ही यह एक आवेसित कन होते हैं और इसका जो दर्मान होते हैं 1.675 गुनेटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें इसका जो बेदन चम्ता होता है परेंटेंटिंग पौबर अतीधिक होता है और यह केंसर की चिकत्सा और नाबी के बिकंडर नुकलियर फिजन में परिउक्त किया जाता है पोजिस्टोन यह एक धनावेसित मूलकन है ना जिसका दर्मान वा आवेस परिणाम में इलक्टोन के बराबर होता है इसलिए इसे इलक्टोन का परतिकन यानि एंटी पार्टिकल भी कहते हैं और इसका को खोज कब किये हैं तो 1932 में एडर परिण सहाब ने चीक है ना इसका नीट्रोन नीट्रोन यह लगभग दर्मान रहित वह आवेस रहित मूलकन है और इसका जो खोज है उन्हें 130 इसमें पावली निकीया और नीट्रोनों की परतिकन होता है जिसमें जिसे एंटी नीट्रों कहते हैं फोट्रोन देखिए होता है तो उर्जा का ये बंडल होता है और परकास की चाल से चलता है जोहां इसका बात निर्मान जो कि इस विधि दवारा जो जीवों के जो आउसेस को आयू का पता लगा जाता है तो ये प्रस्न पूछा जाता है कि कार्बन फोटी है या कार्बन काल निर्मन इसका उप्योग क्या जाता है जीवन के जो आयू है उसको पता लगाने में जीवी तबस्ता के परतिक जीव जैसे पौधा हो गया चंतु हो जाता है किसी भी मृत जीव में जो कार्बन 14 की सक्रीधा को माप करने के करके उसकी जो मिर्थिव का वर्तमान तक की समय की गर्णा की जाती है ठीक है इसके बाद नेश्ट अगर हम बात करेंगे तो आपका है यूरेनियम काल निलधारन चैटान आदी प्राचिन निर्जीव पदार्थों की आयू को उनमें उपस्थित रेडियो एक्टिव खनिजव जैसे यूरेनियम दवरा गयात किया जाता है यूरेनियम काल निर्धारित की इस बीधी दवरा चंदरमा से लाई गई चैटानों की आयू 4.6 कुने 10.9 कोस्ट में का सकते हैं कि 4.6 अरब वर्स पाई जाती है जो कि लगबग उतना ही है जितना पिर्ती भी है ना नावी की रीक्टर यह एक नाभ की रीक्टर के बारे में देखेंगे तो यह एक ऐसी यूक्ति है जिसका जो यूरेनियम है दूसर पैंटिस का नियंदर बिखंडन करा जाता है और परतम नभी बिखंडन जो विग्यानिक है एंडी को फर्मी ने निर्देश में अमेरिका के सिकागो है ना सिकागो जो भी स्विच जाले है इसके बाद नुक्लिर फ्यूजन यानि नाभी की विखंडन जब यूरेनियम दूसर पैंटिस पर हमंद गती के नीट्रोनों की बंबारिक की जाती है तो इसका जो भारी नाभी की विवक्त हो जाता है और साथी बहुत अधिक उर्जा उत्सरजित होता है इस अभी किरिया को नाभी की विखंडन कहते हैं परमानुबं नियंत्री नाभी की विखंडन अभी किरिया पर अधारित है तो यह परसन पूछा जाता है कि जो परमानुबं है किस पर अधारित है तो यह नाभी की विखंडन अभी किरिया पर अप्लाइड होता है परसन पूछा गया है परतम या दो से अधिक, दो या दो से अधिक हलके नाभिके सीउक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं, तथा अतिधिक उर्जा बिमूफ करते हैं, तो इस अभिक्रिया को नाभिके सनलेन कहते हैं, है ना, सूरी से प्राप्त परकास और उस्मा उर्जा का मुझ के सुरोत नाभिके सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में टेक केर बाइब जय हिंद